यार फैशन के चक्कर में मेरे साथ ये क्या हो गया? मैं तो करवाने गई थी eyelashes extension, लेकिन इसने मेरे को तो पूरा भूत ही बना दिया। तो चलो आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। मेरे पास बचे थे इतने ही रूबल जिसको मेरे को खर्च करने थे, क्योंकि अगले दो दिन में हम जाने वाले वापस इंडिया। तो मैं सारे रूबल्स लेके निकल चुकी थी और जैसी मैं नीचे जा रही थी मैं सोच रही थी कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा फॉरेन कंट्रीज़ में ये सारी चीज़ें, और हमारे होटल में ही ये सारे चीज़ें अवेलेबल थे, मतलब सलोन वगैरह सब कुछ होटल के अंदर ही था। तो उन्हीं में से एक सलोन में मैं चले जाती हूँ और जिसका नाम रहता है सेल्फी। तो यहाँ पे ये देखो खूबसूरत सी लड़की बैठी हुई थी, तो मैंने इसको देख के बोला कि मेरे को आपके जैसा ही eyelashes extension करवाना है। तो बड़ा ही खुश हो गई थी वो और मेरे को भेज दिया था उसने इस रूम पे। और मेरे को एक और खूबसूरत सी लड़की यहाँ पे मिली और ये पूरी ना नेपाली लग रही थी। क्या आपको भी ये नेपाली लग रही है? मुझे कमेंट करके बताओ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और मैंने इसको बुलाया और मैंने इसको बोला कि इसको बताओ कि मेरे को आपके जैसा ही आई लगवाने हैं। तो इसने वही आके इसको बोला। तो जूता वूता निकाल के मैं अब लेट जाती हूँ आराम से।
दो
दो घंटा लगने वाला था इसमें, इसलिए मैं तो आराम से सोने वाली थी। एंड यहाँ पे मैं उसको समझा रही थी कि मेरे को एकदम नेचुरल लुक चाहिए, ज़्यादा हैवी नहीं चाहिए। तो वो समझ गई, उसको इंग्लिश भी नहीं आता है, तो मेरे को ना कम्युनिकेट करने में बड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। फिर उसने मुझे वेट टिश्यूज पकड़ा दिया और बोला आंखें पोंछ लो। मैंने बोला यार ये भी मैं ही करूँ तो तुम क्या करने वाली हो फिर। मैंने सोचा चलो ठीक है इसका थोड़ा हेल्प कर देते और मैंने अपने आईज को पोंछ लिया। उसके बाद उसने मेरे अंडर आई पे ना पैक लगा दिया जो कि बहुत ही ठंडा ठंडा सा लग रहा था और मेरे को मन कर रहा था कि मैं सो ही जाऊँ, नहीं सो सकती क्योंकि इसने अगर कुछ गड़बड़ कर दिया तो मेरे को लेने के देने पड़ जाएंगे।
बट मैं नहीं
और ये थे उसके जादुई पिटारे, मतलब उसमें से उसने निकाला सबसे पहले ग्लू और उसने मेरे लैशेस पे लगा दिया। I think इसी में ही वो ना फेक लैशेस लगाने वाली थी।
मैं
तो भाई बस प्रे कर रही थी भगवान से कि यार ये सही से काम कर दे और अच्छे से मेरे लैशेस लगा दे। और आप लोग भी गाइज मेरे साथ साथ प्रे करो कि ये अच्छे से सारा चीज़ें कर दे, मेरे को भूत ना बनाए। और देखो डिटेल में मैं आपको दिखाती हूँ कि ये आईलैशेस लगते कैसे हैं। क्या कभी आपके मन में भी ऐसा आया है कि आपको भी फेक आईलैशेस लगवाने हैं? तो मुझे कमेंट करके बताओ। एंड मेरा एक आंख रेडी हो चुका था और मैं कैसी दिख रही थी देखो, आप खुद ही कंपेयर करके देखो आपको कौन सा वाला अच्छा लग रहा है, मुझे कमेंट करके बताओ। वैसे मेरे को अभी तक के तो सही ही लग रहा था सारे चीज़ें, और मुकुल ने भी बोला कि मैं अच्छी लग रही हूँ, तो मेरे को और थोड़ा ज़्यादा ना कॉन्फिडेंट आया। मैंने अच्छे से देखा अपने आईज़ और मैं बोली कि यार एक घंटा हो गया, थोड़ा सा मेरे को रिलैक्स करने दो, उसके बाद हम नेक्स्ट आईज़ को करेंगे। तो मैं थोड़ा सा बाहर घूमने उमने जा रही थी और एक आंख लेके ऐसे ही मैं गई थी और घूम के मैं बाहर से आई। यार मुझे ना थोड़ा सा अजीब लग रहा था क्योंकि मैंने फर्स्ट टाइम करवाया है ये और ना मेरे को अजीब ही दिख रहा था। तो मैंने उसको बोला कि यार ये थोड़े छोटे नहीं हो सकते हैं क्या? तो उसने बोला कि अब ये कुछ भी नहीं हो सकता, अब ये सही नहीं हो सकता। तो मैं हंस रही थी।
मैंने बोला, चल बहन, जो भी तेरे से बन रहा है कर दे जल्दी से। ऑलरेडी उसने डेढ़ घंटा लगाया था और ऐसे ये लगा रही थी एकदम से छोटे छोटे से लैशेज़ लेके मेरे जो आई लैशेज़ थे उसमें वो कनेक्ट कर रही थी। एंड मुकुल यहाँ पे उसको बोल रहा था कि दीदी प्लीज़ थोड़ा जल्दी कर यार, ऑलरेडी तूने डेढ़ घंटा ले लिया है। तो उसने बोला हाँ ठीक। फाइनली पूरे दो ढाई घंटे के बाद मेरे आई लग चुके थे, कंप्लीट हो गए थे, लेकिन मेरे आंखों से ना कंटिन्यू पानी निकल रहा था, पता नहीं क्या लग गया है मेरे आंखों में, पानी गिर रहा था। बट आप बताओ मेरे आई कैसे लग रहे हैं? मेरे को तो यार बड़े ही प्यारे लग रहे थे, लेकिन हाँ थोड़े से हैवी लग रहे हैं और थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो गया, लेकिन ये कुछ ही दिनों में झड़ जाएगा। वैसे मैं आपको बिल बताऊंगी तो आप शॉक हो जाओगे यार, सिर्फ तीन हज़ार का बिल बना था। मेरे को लगा ही नहीं था कि फॉरेन Country में इतना सस्ते में मिलेगा। और यहाँ पे मुकुल उसकी तारीफ कर रहा था कि आपके आई ज़्यादा अच्छी लग रही है, और उसको कुछ समझ नहीं आया तो उसने गूगल ट्रांसलेट करके भी उसको बताया और देखो बंदी खुश हो गई। तुझे इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं है, बॉयफ्रेंड मेरा ही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।